विद्यानाथ झा जी पूरी महफिल सजाकर बैठे हैं। इनकी समस्त विद्याओं का निचोड़ यह है कि दो तक भारत इस्लामी राष्ट्र बन जाएगा।
क्या दो में भारत इस्लामिक स्टेट बन जाएगा?
लेकिन हर चैनल की अपनी अलग अलग टाइमलाइन है। इंडिया टीवी ने जिस विदूषक को पकड़ा है उसके मुताबिक इस्लामी राष्ट्र का मामला दो हज़ार बासठ तक खिंच सकता है।
अब ऐसे में कोई आपसे यह कहे कि गजवाए हिंद का काम दो तिहाई तो हो चुका और साल दो तक भारत एक मुस्लिम राष्ट्र होगा तो यकीनन आप चौंकेंगे और जानना भी चाहेंगे कि भला ऐसा कैसे हो सकता है।
बहरहाल हम न्यूज़ नेशन वाले झा जी पर टिके रहेंगे। आप इनके सवाल सुनिए।
पहली बात।
तो इसका मतलब यह है कि आप लोग फूंक मार के लोगों को बच्चा दे सकते हैं, आप लोग फूंक मार के बीमारी ठीक कर सकते हैं और फूंक मार के धर्म परिवर्तन भी करवा देते हैं।
दूसरी बात, मैं मैं उस बात को बढ़ावा नहीं दे रहा हूं, मैं बढ़ावा नहीं दे रहा हूं, मैं उस बात को बढ़ावा नहीं दे रहा हूं, मैं तो जस्ट एक बात कह रहा हूं।
तो झा जी ने इस्लामी राष्ट्र के कुविचार से हिंदुस्तान के अस्तित्व पर पैदा हुए संकट का पाठ हमको और आपको पढ़ाने के लिए इन महाशय को सम्मानित अतिथि के तौर पर बुलाया।
उसके बाद जैसे 10 परसेंट से 15 परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन जैसे 10 परसेंट से 15 परसेंट हो जाती है, उसका बिहेवियर और चेंज हो जाता है।
बचा है मुझसे दो मिनट का बुलवा लीजिए।
वो कहता है नहीं नहीं जी हम तो देश का कानून नहीं माने, हम तो शरिया को मानेंगे।
इन महाशय की उपलब्धि ये है कि मुस्लिम विरोधी नारेबाजी के मामले में ये गिरफ़्तार हो चुके हैं, इनके ऊपर एफआईआर दर्ज है।
दिल्ली के जंतर मंतर पर भड़काऊ नारेबाजी के मामले में पुलिस छह आरोपियों की गिरफ्तारी की तैयारी कर रही है। आरोपियों को हिरासत में लेकर दिल्ली पुलिस पूछताछ कर रही है और जिन लोगों को हिरासत में लिया गया है उनमें अश्विनी उपाध्याय,
अश्विनी उपाध्याय।
दीपक सिंह, विनीत क्रांति, विनोद शर्मा, प्रीत सिंह और दीपक शामिल हैं।
यह तो छोटी बात हुई। बड़ी बात यह है कि एक प्राचीन सभ्यता जिसकी यात्रा कमोबेश पाँच हज़ार सालों की है, जिसने अनगिनत हमले झंझावात झेले, वह खत्म हो जाएगी। यह बात हमें वो आदमी बता रहा है जिसकी न जनसंख्या के मामलों में कोई विशेषज्ञता है, न वह कोई समाज विज्ञानी है, न उसने दुनिया के जनांकिकीय मामलों पर कोई शोध या अध्ययन किया है। उसकी कुल पहचान इतनी है कि वह दिल्ली और आसपास के इलाकों में मुस्लिम विरोधी नफरती सभा सम्मेलनों का आयोजन करता है। ऐसे व्यक्ति को बिठाकर इतने बड़े बड़े दावे झा जी ही कर सकते थे। घंटे आध घंटे का शो दिखाकर आपको उकसाया जाता है, आपके भीतर जहर भरा जाता है। यह सब बताने का मकसद है। मकसद है यह कि पत्रकारिता की आड़ में आपको जो सड़क छाप बहसें दिखाई जा रही हैं।